जब भी आपके ब्लैक मैजिक की नेगेटिव आएगी, आपके गुस्से पे काबू नहीं रहेगा। सबसे प्राइम से टिकटॉक टिकटॉक बोलता है वैसे ये नहीं यहाँ पे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पे, जा यहाँ से तू, ये मेरा है सब कुछ। ऐसा इस वॉइस में अगर कोई बोल दे और वो फादर जब आते हैं तो उनके सेविकारी भी आते हैं तो उन्हें हाथ में मेल वॉइस में जा यहाँ पे क्यों लाया मुझे, जा तू यहाँ से, यहाँ पे मत ला, गाड़ी से कूद कूदी मार दूंगी मैं। बाइक थी हमारे पास। ऐसा कोई बोल रहा है और मैं बीच में बैठा हूँ दोनों मम्मी पापा। अगर आपको कोई ऐसी चीज़ मिल जाती है तो उसको फेंकना नहीं होता कहीं पे, ताकि वो दूसरे को इन्फेक्ट कर दे।
हम्म।
बेटर है कि आप उसको जला दो, जला दो या गंगा जल छिड़क छिड़क लो। गंगा जल में बहुत ताकत होती है। तब हमने वो नींबू जलाया। जैसे ही वो नींबू जलाया, के बारे में मैं Suryakant Kamble, आ, पला बड़ा मुंबई में हूँ। मुंबई, साइन, धारावी, बांद्रा, ये मेरे तीन लोकेशंस थे। और आ, आ, मेरा बचपन थोड़ा सा फाइनेंशियल कंडीशन की वजह से विकट था और आ, उनमें से कुछ घोस्ट स्टोरीज भी रिस्पॉन्सिबल है मेरे पर्सनल लाइफ में थोड़ा सा स्क्रू अप करने में। एंड यहाँ पे आने का मेन रीज़न ये है कि लोगों में अवेयरनेस आए कि ये बातें होती है, इसके कुछ सिम्टम्स हैं और उन सिम्टम्स से मैं चाहता हूँ कि आप कहीं भटके ना, क्योंकि ये इतनी डेंजरस सिचुएशन है कि इंसान की जान तक जा सकती है।
ओके।
सो, मेरे आने का पर्पस यही है कि मैं कुछ मेरी पर्सनल स्टोरीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूं और उनसे सच में आपका फ़ायदा हो और आपको पता चले कि अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आपके पास कौन से ऑप्शंस है रेमेडी के लिए और कैसे आप, आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो।
आपने मेरे को ब्लैक मैजिक के बारे में एक स्टोरी बताई थी।
यस,
आपने ब्लैक मैजिक एक्सपीरियंस किया है?
बहुत नज़दीक से।
थोड़ा उसके बारे में और बताएंगे?
उसके बारे में एक स्टोरी है, लॉन्ग स्टोरी है, but I will try to make it short and helpful for the audience. तो स्टोरी ऐसी है कि मेरे माता पिता बहुत अच्छे हैं, मतलब लोगों के प्रति उनका व्यवहार, लोगों की सेवा, कोई रिश्तेदार आए तो आ जाओ आप घर पे बैठिए, चाय पानी लीजिए, रहिए।
हम्म।
मतलब जैसा सनातन धर्म बताता है कि आप आइए, मेहमान भगवान होता है, आप आइए, रिश्तेदार, सब रिश्तेदार हमारे हैं, अपने हैं, हमारा अच्छा ही चाहेंगे।
हम्म।
तो इस कॉन्ट्रास्ट, इस, इस इंट्रोडक्टरी लाइन से स्टोरी स्टार्ट होती है। तो हमारी थोड़ी फाइनेंशियल कंडीशंस ख़राब चल रही थी, पापा का बिजनेस डाउन हो गया था।
हम्म।
My father is an excellent leather art workers, belts wallets बनाते वो, मैन्युफैक्चरर थे पहले, बट कुछ कारणों से नहीं हो पाया। तो हम बांद्रा रहने गए। बांद्रा में चौल, चौल या झुग्गी, झुग्गी बोल लो, बांद्रा ईस्ट में।
हम्म।
तो वहाँ पे हम रहने लगे। और रूम काफ़ी बड़ा था, अच्छा था, फिर भी कमा रहे थे क्योंकि मेरे पापा ने my my dad used to earn lakhs in lakhs rupees in 1993। उस उस समय के लैक्स बोले तो आज के दस लाख तो हो गए।
हम्म।
Used to do so well, but होती है ना कुछ चीज़ों को नज़र लग जाती है, नज़र लग जाती है या फिर आ, ऐसे कुछ जेलेसी होती है या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग्स होती है कि अब मुझे ये हेल्प नहीं कर रहा। तो उन चीज़ों का इम्पैक्ट आ गया मेरी लाइफ में। और वो इम्पैक्ट ऐसे था कि one of my close relatives has initiated black magic on us and we realize it very late.
Your own relative.
Own relative. अब इसे इसके पीछे भी एक साइंटिफिक बोले या फंक्शनल रीज़न है, क्योंकि आपके रिलेटिव को ही पता होता है आपके कुलदेव कौन है, आपके पितृदेव कौन है। जब ये दो चीज़ें आपकी पता होती है किसी को भी, तो वो ब्लैक मैजिक से पहले उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि see we are going we are going to do this, but you will not do anything, we will, हम बाँध रहे हैं आपको, हमको, हम आपको बंधन में बाँध रहे हैं। तो वो भी बीच में नहीं आता है। जनरली यही होता है, whenever someone does black magic, he needs to know your Kuldev, he needs to know your Pitradev.
हम्म।
दोनों को बाँध के they do मारन क्रिया, बहुत सारी क्रिया होती है। किसी का बिजनेस लॉस करवा दिया, किसी को हेल्थ इश्यूज दे दिए, किसी के बेटे का एजुकेशन ख़त्म कर दिया। अब ये सुनने को बड़ बड़ी काल्पनिक बातें लग रही है, but in the real world things works.
hmm.
There are places with so divine energies. Energy तो डिवाइन होती है, पॉजिटिव नेगेटिव हम लोग बनाते हैं।
हम्म।
तो स्टोरी ऐसी स्टार्ट होती है, जो रिलेटिव था वो आता था घर पे, एंड जैसे मैंने बताया मेरे मम्मी पापा बहुत सेवा करते हैं, कुछ ना रहे तो भी चलेगा, लेकिन बोलते हैं ना guest is a form of God.
हम्म।
तो आते थे, सोते थे घर पे आराम से। अभी मैं डिस्क्लोज नहीं करना चाहता because जो है वो है।
हाँ, that's fine, कोई बात नहीं। हम्म।
तो आते थे, सोते थे। और उन्होंने क्या किया, उन्होंने रिसेंटली एक्सप्लोर किया कि how to take revenge using this, and they started experimenting with this.
okay.
And that experiment, अगर हम टाइम वक्त पे कोई बचाने बचाने नहीं आता माँ की दोस्त, तो आज मैं मदरलेस होता, मदरलेस होता, पूरा परिवार बर्बाद हो चुका होता। तो प्रभु ने बचाया है हमें। तो स्टोरी ऐसी स्टार्ट होती है, वो जब आते थे तो सोते थे, and they used to use kitchen, सब कुछ यूज़ करते थे। और मम्मी, हाँ अपने ही बंदे करने दे, अपने ही बंदे, अपने तो है, अपने तो अपने होते हैं। लेकिन उसने क्या किया, ऐसा कबर्ड होता है, राइट, कबर्ड होता है, कबर्ड के नीचे एक स्पेस होता है जहाँ पे आप झाड़ू मारोगे तो भी पूरे ठीक से ऐसे नहीं लगता।
हम्म।
उसने तीन नींबू, हम तीन का परिवार था, तीन नींबू रख दिए थे हमारे नाम के। नींबू पे खिले, जैसे टाचनी बोलते हैं, प्रॉपर खिले, प्रॉपर एक मुखी नींबू, तीन, तीनों मेंबर, ताकि तुम बर्बाद हो जाओ, because you left us in the middle of poverty.
हम्म।
जैसे शादी के बाद होता है ना, आप अपना परिवार देखते हैं, आजकल यही चल रहा है ना, एक परिवार अलग हो गया।
हम्म।
तो तीन नींबू थे और लकीली वो जहाँ पे सोती थी वहाँ पे दीवार पे ऐसी फट होती है, फट बोले ना मतलब छोटा सा ऐसा क्रैक होता है, उस क्रैक में उसने अभिमंत्रित सिंदूर, अभिमंत्रित चावल,
अभिमंत्रित माने?
अभिमंत्रित मतलब कि कुछ चावल होते हैं उस पे मंत्र बोले जाते हैं, उस जब वो चावल और मंत्र बोले जाते हैं तो जो आपके पितर और कुलदेव अदृश्य रूप से आपके साथ रहते हैं वो डालते ही वो नहीं रहता है, बिकॉज दे वो सात्विक रहता है, और जो अभिमंत्रित है वो तामसिक रहता है। जब मैं तामसिक कहता हूँ तो सोच लो कि दारू, मदिरा, आ, मीट या फिर कोई गंदी जगह, कोई शमशान की राख, शमशान शमशान तो पवित्र है बट राख मतलब जो डेड बॉडी का पार्ट है वो, this are the all forms of तामसिक। जब भी वो घर पे गिरेगा, आपके जो कुलदेव इष्ट पवित्र मतलब इष्टदेव है या फिर पितृदेव है वो नहीं ठहरता because they don't like that environment,
हम्म।
है ना। एक बेस्ट एग्जांपल हमारा ही ले लो, अगर कहीं पे चारों साइड कचरा गिरा है तो हम रह सकते हैं उसमें?
नहीं नहीं।
नहीं रह सकते। वो डाल दिया, इष्टदेव पितृदेव नाराज नाराज नहीं हुए बट वो घर छोड़ के चले गए। इसका मतलब हमारे ऊपर उनका प्रोटेक्शन चले गया, प्रोटेक्शन चले गया। अब जो तीन नींबू रखे हैं दैट दैट स्टार्ट वर्किंग. एकदम से अटैक नहीं करता वो, स्लोली स्लोली ग्रेजुअली बोलते हैं ना, स्लो पॉइजनिंग होती है, ये स्टेजेस होता है जिसके जिसके नाम से कुछ करते हैं ब्लैक मैजिक, एक वैलिडिटी होती है उसकी। अगर वो वैलिडिटी में काम नहीं हुआ तो थ्री टाइम्स रिटर्न जाता है जिसने किया है उसके पास।
हम्म ये मैंने सुना है।
मैं देख रहा हूँ अभी होता है ये चीज़। तो मजाक में खेल खेल में एक बार खेलते खेलते बॉल नीचे चले गया कपाट के नीचे निकला तो दो नींबू हाथ में लग गए मेरे। और बचपन में बंदे बच्चे लोग तो खुरापाती होते हैं, और मेरे सामने ऐसी ऐसी बोलते हैं ना लैंड थी थोड़ी सी, तो मैं बोला इसका झाड़ लगाऊंगा मैं। सो मैंने क्या किया, जो दो नींबू लिए मैंने मैंने फोड़े वो।
हम्म।
मुझे लगता है कहीं ना कहीं मेरी स्पिरिचुअलिटी की स्टार्ट यहाँ से हुई, because something I shouldn't interact but I interacted with him unconsciously. मैं नींबू फोड़े, मैंने डाले, बीज डाला, झाड़ बीड़ कुछ आया नहीं। उसको भी थे खिले, बट अभी बचपन में क्या पता होगा खिले खिले क्यों लगाए, मैंने मम्मी पापा को नहीं नहीं बताया मैंने वो चीज़ें। और जो एक नींबू बचा था वो मेरे माँ के नाम का था।
एक ही नींबू मेरे माँ के नाम का था वो। तो जैसे जैसे दिन बढ़ने गए, मम्मी पापा का गुस्सा बहुत होने लगा। गुस्सा, जब भी आपके ब्लैक मैजिक के नेगेटिव आएगी, आपके गुस्से पे काबू नहीं रहेगा। सबसे प्राइम सिम्टम, सिंपल सी बातों को भी आप बढ़ा चढ़ा दोगे बहुत। घर में हमेशा झगड़े होने लगे। फिर फाइनेंशियल वीकनेस आने लगी। जो बंदा 1991 में लाख भर रुपए कमाता था, आज वो 2000 नहीं कमा पा रहा, 2000 नहीं कमा पा रहा इन द ईयर 2001 शायद से 2000 नहीं कमा पा रहा वो। इतना ग्रोथ होगा, लॉस होगा, इतना लॉस होगा, नहीं होगा, नहीं हो सकता।
हम्म।
वो होने लगे कांस्टेंट कांस्टेंट झगड़े। माँ को गुस्सा आता था, माँ मेरे पे हाथ उठाती थी। जनरली इंडियन फैमिलीज में यही होता है, घर का टेंशन, बच्चे ले रहे पेंशन, ऐसे ही हो रहा है।
हम्म। हाँ।
तो ऐसा बहुत होता था मेरे साथ। और मैं मेरी माँ को देखता था, मेरी माँ मेरी माँ नहीं थी वो, जो एंटिटी थी, मुझे चाकू दिखा के ऐसे मार मारने की कोशिश करती थी ऐसे। कौन?
कैसे लाइक फिजिकल फॉर्म में?
फिजिकल फॉर्म में। क्योंकि जैसे जैसे दिन बढ़ गए वैसे वैसे उस नेगेटिव एनर्जी ने मेरे माँ के सपने में आके कुछ ऐसे कृत्य करते हैं, मतलब पहले इंडिकेशन आता है, human is a form of soul and body, तो ह्यूमंस को पता चलता है, लेकिन ह्यूमन इग्नोर कर देता है उसको। तो इस सपने में कुछ चीज़ें हो गई कि उस नेगेटिव एनर्जी तो थी जो भेजी है, मतलब ऐसा समझ लो बुरी आत्मा ही भेजी है उस नींबू के साथ में।
हम्म।
She started interacting with my mother mother और ये मतलब होने लगी इंटरेक्ट, सपने में भी आने लगी, मेरे माँ के पैर खींचने लगी, खींचते खींचते दूर लेके जाने लगी। और वो इंसान का डिस्क्रिप्शन माँ ऐसे बताती थी कि वो पुराना आदमी, जैसे पुराने ज़माने में होते हैं ना, गमछा पहनते, खेती करते, टोपी पहनते, माँ को दिखता था वो।
हम्म। हम्म।
तो माँ बोलती, होते ना हम लोग इग्नोर मारते, अरे क्या है ये, कुछ नहीं हो रहा है। लेकिन जैसे जैसे दिन बढ़ने लगे, मेरे माँ को डायबिटीज़ दिखाने लगे, मेरे माँ को कोलेस्ट्रॉल दिखाने लगे। मतलब हम लोग इमरजेंसी में भागते थे, कुछ हो रहा है माँ हार्ट, ऐसा लगता है ना हार्ट ये हो रहा है, ये हो रहा है। गुरु नानक हॉस्पिटल लेके गए, वहाँ पे एक फेमस हॉस्पिटल बांद्रा में। हॉस्पिटल ते जान जाने के बाद कुछ नहीं है, डॉक्टर बोलता है कुछ नहीं है। जैसे जैसे दिन बढ़ते गए डायबिटीज़ हो गया, जैसे जैसे दिन बढ़ते गए ब्लड प्रेशर होने लगा, जैसे जैसे दिन बढ़ गए पीठ दर्द स्टार्ट हुआ। मतलब मैंने मेरे माँ को देखा है बहुत तड़पते हुए। एक चपाती के ऊपर नहीं खाती है इंसान। At the age of thirty five thirty seven एक चपाती पे इंसान जी रहा है। वो इंसान हार नहीं मान रहा है। सबसे अच्छी बात ये थी मेरी मम्मी पापा की दोनों की कि उन्होंने हार नहीं मानी, और जो सच्चाई का साथ देता है प्रभु भी उसकी उसकी साथ देता है। तो बांद्रा में ये incident on the constant basis बहुत होने लगे। फिर मेरी माँ की एक क्रिश्चियन दोस्त था, नाउ अब ये स्टोरीज है, मैं क्लैरिफाई करना चाहता हूँ कि जो भगवान को बांटा है हमने बांटा है, ऊपर सब एक ही काम कर रहे हैं। तो क्रिश्चियन दोस्त थी और उस समय बेनी हिन करके एक पास्टर है, बेनी हिन फेमस है अमेरिका में। तो उनका बीकेसी में जहाँ पे मैं रहता था एक किलोमीटर दूर, वहाँ पे उनका ये था सेशन था। तो मेरी माँ को लेके गई, मेरी माँ की दोस्त Sarode family, very very we are very blessed to have her.
hmm. हम्म।
जब माँ को वहाँ पे लेके गई तो जब प्रार्थना चालू थी, ये कॉमन सिम्टम होता है हर भूत का। अगर कोई पवित्र जगह है, कोई प्रार्थना हो रही है, कोई वाइब्रेशंस हो रही है, पॉजिटिव वाइब्रेशन या कोई शक्ति है, वो ऐसे करेंगे, देखो ऐसे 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 ऐसे। क्यों? It is it tries to defend defend against the energies, it is trying to defend somehow, इधर से निकल जाओ, इधर से निकल जाओ।
okay okay हाँ।
और मेरे माँ के दोस्त ने देखा कि ये ऐसी करी है, उसको पता था कि it is something related to the negativity और something black black magic has happened, she was aware of this. तो उन्होंने घर पे आके पापा को बताया, और मैं भी था छोटा, मुझे भी समझ रहा था, मतलब बच्चा अगर सातवीं आठवीं आएगा तो उसको तो समझ ही जाता है।
हम्म। हम्म।
तो it's a form of black magic. तो उनको उनको बोला गया कि तुम प्रार्थना के लिए लेके आओ, संडे संडे टू संडे होते क्रिश्चियन पास्टर में, वो पास्टर थे, क्रिश्चियन में भी <laughs> थोड़ा है अलग, बट फादर बोलते हैं।
हम्म। हम्म हम्म
तो हम जब भी वहाँ पे गए तो वहाँ पे फर्स्ट टाइम मैं मेरी माँ को, मतलब जो एकदम सुस्त रहती थी, एकदम थकी हुई रहती थी, एकदम एकदम पावरफुली आवाज़ बदल गया उन माँ का, male voice from a female one. वो मैं आज भी याद करता हूँ तो मुझे बहुत बहुत दुख होता है उस बात का, मेरी माँ ने बहुत झेला है। मेल वॉइस में, जा यहाँ पे क्यों लाया मुझे, जा तू यहाँ से, यहाँ पे मत ला, गाड़ी से कूद कूदी मार दूंगी मैं। बाइक थी हमारे पास। ऐसा कोई बोल रहा है और मैं बीच में बैठा हूँ दोनों मम्मी पापा के, ये बच्चे को लेकर कूद जाऊंगी, छोड़ मुझे, छोड़ मुझे, छोड़, मत जाने दे, मैं नहीं जाऊंगी। हर संडे को ऐसा होता था। और पास्टर ने बोला था कि फाइव संडे जाओ, हम इसको क्लीन करेंगे। तो हम फाइव संडेज ऐसे करते करते गए। जब मैं बचपन में इतना देख रहा हूँ, यार माँ ऐसे क्यों करेगी। और जब भी संडे को होके आते थे, पापा दूसरे के काम करते थे और मेरी माँ मुझे चाकू दिखाती थी, ऐसी करती थी, ऐसे ऐसी बड़े आके। जब भी उसके आंग में वो एंटिटी आती थी, उसका एक आईब्रो ऐसे ऊपर चले जाता था और मैं पहचान लेता था उसको। जब भी वो आए तो भाग जाओ भाई, घर से दूर हो जाओ, या पापा को बता दो, पापा को साइलेंटली बता दो कि ऐसी ऐसी चीज़ें है हो रही है, पापा है अभी, अभी एक्टिव है, वो अभी एक्टिव कर रहा है, वो इस वो ये चीज़ें इसलिए कर रहा है ताकि आप ना जाओ, चर्च मत जाओ। ही वांट्स टू अवॉइड. और वो यही यही कहता है मैं इसको लेके जाऊंगा, मैं इसको लेके जाने वाली हूँ, लेके जाऊंगा कैसे भी करके।
हम्म।
और कुछ चीज़ें होती है कि हम लोग देखते हैं हम लोग और बच्चे लोग करने लगते हैं। तो एक बाइबल ली थी मैंने, अभी भी है घर पे। तो जब भी मैं बाइबल टच करता था मम्मी को उस अवस्था में, उसको ऐसा फील होता था कि बर्न कर रहा है कोई तो उसको बर्न। तो ये चटके मिलते हैं ना चटके, वैसे। इस तरीके से देखा है मैंने मेरी माँ को। पैर में पूरे काले दाग, पैर में पूरे काले दाग, आँख पूरी dark, weight loss, extreme weight loss forty forty five from seventy nine, पैर में दाग, इतने डिसीजेस। ये सब होने के बाद में पाँच संडे हो गए तो भी नहीं हुआ वो। तो जो फादर थे उन्होंने बोला घर पे आना पड़ेगा, ज़रूर कुछ ना कुछ तो घर में है, क्योंकि जिस घर में रह रहे हैं वहाँ पे उसका सोर्स है, सोर्स को डिस्ट्रॉय करना पड़ेगा। If you do not destroy the source वो आएगा, क्योंकि वो हिडन है कहीं तो।
hmm.
तो पास्टर घर पे आए, फिर भी उसके आंग में आया और जिस व्यक्ति ने करा था उसी का नाम ले रहा था वो, मैं तो इसको नहीं छोड़ूँगी।
हम्म।
तो हाँ, उसका नाम लेके बोल रही थी क्लियर कट, किसने भेजा है, अब तो मैं नहीं जाने वाली, बहुत पैसे दे के भेजे, बकरा दिया है बकरा, ऐसे बोल रही थी।
वो रिलेटिव।
मतलब इतना इतना कुछ बोलते हैं ना, डोनेट करके भेजा है उसको, वो एंटिटी को।
हम्म।
तो वो तो हंस रही है भाई, मेल के आवाज़ में बात करके हंस रही है, मेल के आवाज़ में। और जब आंग पे आती तो पूरा एकदम आग भी एकदम ऐसे आईब्रो ऊपर ऐसे अलग अलग तरीके से देखना, पूरा माँ मतलब कहीं थी नहीं वहीं पे, इस तरह से। ये होने के बाद फादर है, प्रभु ने उनको कृपा दृष्टि दी है। उन्होंने कहा पलंग के नीचे देखो। जैसे ही पलंग के नीचे देखने बोला, नहीं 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 वहां पे कुछ नहीं है, वहां पे कुछ नहीं, पलंग के सामने नहीं कुछ नहीं है, यहाँ पे कुछ नहीं है, मेल वॉइस में, जैसे पिक्चर में दिखाया था 1920 में एग्जैक्टली, जैसे वो टिकटॉक टिकटॉक बोलता है वैसे ये, नहीं यहाँ पे कुछ नहीं है, कुछ नहीं है यहाँ पे, जा यहाँ से तू, ये मेरा है सब कुछ।
एंड वो भी मेल वॉइस में।
ऐसा इस वॉइस में अगर कोई बोल दे और वो फादर जब आते हैं तो उनके सेविकारी भी आते हैं, तो उन्होंने हाथ पे हाथ पैर पकड़ लिए माँ के। उन्हें बोला कपाट से ढूंढो, नीचे ढूंढो। जब देखा नींबू था और टाचिंग लगी हुई है, एक नहीं बहुत सारी टाचिंग लगी हुई है।
हम्म।
घर का बेस हमेशा महिला होती है। आप किसी महिला की ज़िंदगी बर्बाद कर दो, पूरा घर बर्बाद हो जाएगा। तो इसलिए घर के औरतों पे मतलब डिवाइन प्रोटेक्शन होना चाहिए मेरे हिसाब से। अब ये बात यही भी नहीं, यही भी नहीं ख़त्म होती। नींबू निकाला, नींबू हाथ में होते हुए भी मतलब उन्होंने रखा, तभी वो मतलब कॉन्फिडेंट है, मैं नहीं जाऊंगी यहाँ से, अब तो जाऊंगी ही नहीं। तो फादर को लगा कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। तो उन्होंने पूछा, जिस रिलेटिव का नाम बताया था उन्होंने, तो उन्होंने मुझसे पूछा, पापा से पूछा, वो कहाँ पे सोती थी, क्या करती थी? हमने बताया यहीं पे सोती थी।
तो उन्होंने बोला खोदो, लेफ़्ट साइड से खोदो कॉर्नर में से। जब खोदा तो काले और लाल कलर का, लाल नहीं था मोस्टली काला ही था, बुक्का जो बोलते हैं वो निकला वहाँ से। उसको भी लिया साथ में। एंड फाइनली कैसा होता है कि अगर आपको कोई ऐसी चीज़ मिल जाती है तो उसको फेंकना नहीं होता कहीं पे, ताकि वो दूसरे को इन्फेक्ट कर दे।
हम्म।
बेटर है कि आप उसको जला दो, जला दो या गंगा जल छिड़क छिड़क लो। गंगा जल में बहुत ताकत होती है। तब हमने वो नींबू जलाया। जैसे ही वो नींबू जलाया, आप मानोगे नहीं, ब्लूइश वो जब जला तो ब्लू फ्लेम्स, और फाइनली फूटा तो एटम बॉम्ब से भी बड़े आवाज़ में फूटा वो, इतने बड़े आवाज़ में ठप।
कितना एनर्जी होगा उसके अंदर।
Bluish flame, bluish red flame. भाई अब सुखा के आप जला लो यार, इतना ऐसा ऐसा फ्लेम नहीं करेगा वो, ऐसा जल रहा है। और जब फूटा ना तो मेल वॉइस था, आ मतलब ऐसा बोलते ना, मतलब उसको बहुत लग रही है उसकी, मतलब मेल वॉइस की, मतलब जो भूत था उसकी लग रही है, उसको पता चल गया अभी अपना कुछ ठीक नहीं है, अभी अभी वाट लग गई है हमारी, अभी वाट लग गई है।
हम्म हम्म।
तो जब वो फूटा, जब सब कुछ हुआ, आप मानोगे नहीं, डायबिटीज़ रिवर्स, वेट गेन, पैर में जितने काले दाग थे सब चले गए,
जितने सारे सिम्टम्स रिवर्स हो रहे थे उसके।
सारे सिम्टम्स रिवर्स। अब आप क्या बोलोगे? तब तो डायबिटीज़ के लिए डाइट भी नहीं था।
एंड ये लाइक सबसे ज़्यादा इम्पैक्टफुल चीज़ है कि आपकी मॉम के साथ हो रहा था ये।
मैं मतलब मैं सच में प्रभु का बहुत धन्यवाद करता हूँ। And on this platform, even if I am Sanatan Dharma, Jesus सबके हेल्प करते हैं, इरिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन। मतलब लोग बोलते हैं कि आप हो जाओ, कन्वर्ट हो जाओ, but I feel that if he loves me without changing my religion, वो है, शक्ति है। I feel that there are divine energies, उन्होंने मुझे मदद की। लेकिन इसके बाद भी कुछ चीज़ें होती है। अब ये सब क्लियर हो गया, ये सब भूत मतलब सब नेगेटिव एनर्जी कैसी होती है, नेगेटिव एनर्जीज इम्पैक्ट करती है ना, जैसे हम राख जलाते हैं कहीं पर, राइट, वो जल जाता है लेकिन पीछे मलिनता रह जाती है।
हम्म।
जब मलिनता मैं कहता हूँ तो राख, वो जो वेस्ट मटेरियल रहता है, और वो ऐसा है, वो ट्री की ट्री की तरह है। अगर आप मलिनता को क्लीन नहीं करोगे हवन से, मोस्टली हवन से क्लीन करते हैं या मोस्टली साउंड फ्रिक्वेंसी या वास्तुशास्त्र में कुछ कलर के लगा के क्लियर करते, वो क्लियर नहीं करोगे फिर से वो ग्रो होगा, फिर से वो रहेगा। अब ये हो गया, यहाँ पे वो चैप्टर ख़त्म हो गया, मतलब जो चीज़ें थी, जो रूट कॉज था वो मिटा दिया, लेकिन उनके सिम्टम्स फिर भी बाकी थे, मतलब जो फाइनेंशियल इश्यूज थे और जो घर में झगड़ा होने वो था। तो We are from that family कि जो देवी आंग में आती है किसी की भी फैमिली के, वो हम बिलीव नहीं करते थे। मैं और मेरी माँ हमेशा मजाक उड़ाते, अरे ये जान पूछ के कर रहे हैं यार, ये खुद का थोड़ा ठोस जमाने के लिए या खुद के कार्य सिद्धि करने के लिए होते हैं, ऐसे भी होते हैं।
हम्म।
लेकिन एक दिन ऐसे हो गया कि किसी के एक रेफरेंस से कि अभी भी तकलीफ़ क्यों है, अगर हमने इतना कुछ नष्ट कर दिया है तो क्यों तकलीफ़ हो रही है। Now here comes the chapter of Kuldevi, here come the chapter of Kuldevi,
Mata Rani.
Mata Rani, मतलब काली, काली माँ का रूप है हमारी कुलदेवी। हमारी दो कुलदेवी है, अभी प्लेटफॉर्म पे बताना ठीक नहीं है, बट काली माता का ही रूप है।
हम्म।
तो काली माता फर्स्ट टाइम मेरे माँ के आंग में आई और उनका एक ही वर्ड था, तेरा बेटा दस बारह साल का हो गया है, शादी को चौबीस साल हो गए, अभी तक तुझे नहीं आना क्या? और जब माता रानी आती है तो वॉइस के वॉइस भी डिफरेंट होती है। कोई डिफरेंट वॉइस अगर कोई आर्टिस्ट है तो वो कर निकाल सकता है, बट जब ऐसा हुआ तो माता रानी ने बताया, जब तेरे साथ ये हो रहा था, तुझे जो हमें खिला रही थी, जो पिला रही थी, तुझे जो रक्षण कर रही थी, तेरी बीबी को मैंने बचाया, वो मैं थी सबसे पीछे, और तू मुझे भूल गया।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
और ये ऐसे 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 बंदी के साथ हो रहा है, मतलब ऐसे ऐसे व्यक्ति के साथ हो रहा है जो मेरी माँ है। We are completely non believer. और जब नॉन बिलीवर के आंग में अगर ऐसे ऐसे आके कोई बोल दे, इन साइंटिफिक टर्म वो लोग बोल देंगे साइकोलॉजिकल है, पैरा साइकोलॉजिकल है, बट वो भी क्लैरिफाई करूँगा मैं, क्योंकि आज बहुत सारी चीज़ें क्लैरिफाई करनी है। वो हो गया इंसिडेंट। तो बोले यार अब तो पैसे भी नहीं है, क्योंकि उस समय सच में बहुत विकट परिस्थिति थी, बहुत ही विकट, मतलब ये इस ये ब्लैक मैजिक के इफेक्ट की वजह से पूरी लग लग चुकी थी। तो कहीं से बोलते ना प्रभु हेल्प करता है, उस समय कर्जा भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है।
हम्म।
तो किसी एक रिलेटिव से, मतलब मेरी मौसी है, चचेरी मौसी, उन्होंने खुद से बोला तू जा।
हम्म।
उन्होंने बोला कि चौबीस साल हो गए, माता रानी ने बोला कि चौबीस साल हो गए तू आया नहीं अभी तक, और जब तेरे पास कोई कौन सा भगवान नहीं था, कौन से पितृ नहीं थे, मतलब जब पितृ उसने नींबू डाले थे तब सब चले गए, तब मैं थी, बोली मैं थी तेरे साथ, क्योंकि माँ काली ऐसी देवता है जहाँ पे तमस हो कुछ भी हो वो हर जगह जाती है। माँ काली का प्यार बहुत बहुत अलग है।
पर फिर इतनी सारी दिक्कतें आने क्यों दी?
कैसा होता है अगर आप चौबीस साल से नहीं जा रहे हो, एक रियलाइज़ करवाना होता है भक्त को। अभी तो रियलाइज़ हुआ, अगर वो फिर से संभाल लेती तो रियलाइज़ कहाँ होता हमें कि शक्ति है हमारे पीछे। वो प्यार था, जैसे हमारे माँ बाप हमसे बात नहीं करते गुस्सा होने पे, it's a kind of like that. और वो पूरे तुम्हारे फैमिली की माँ है।
तो जब ये बात पता चली, अब ये बहुत बहुत अमेजिंग एक्सपीरियंस है। हमने कर्जा लिया साढ़े तीन हज़ार रुपये का, हमने कैब बुक की, हमने कैब बुक की और मेरी माँ को विटिलोगो, वर्टिगो या विटिलोगो करके, वर्टिगो जो कार में होता है ना, उल्टी होती है।
विटिलिगो। अच्छा।
अब मानोगे नहीं, बिना दवाई खाए उसे कुछ भी नहीं हुआ, ना उल्टी हुई ना कुछ हुआ, मोशन सिकनेस कुछ नहीं हुआ,
मोशन सिकनेस। हम्म।
कुछ भी नहीं हुआ। हम लोग गए वहाँ पर और जो काली माता का मंदिर है उसके बारे में बता सकता हूँ। उसको महाराष्ट्र में फेमस कालूबाई देवी करके बोलते हैं।
हम्म।
जो काली माता ने जब चंड मुंड का वध किया था, तब जो एंगर था शिव जी के ऊपर, उन्होंने गलती से पैर रखा, तो एंगर को शांत करने के लिए वो पहाड़ों पे ही चाहिए। मांढरगढ़ करके एक पहाड़ है, तो वहाँ पे शांत होने की देवी बैठी है, तो वो देवी थी। मेरा एज मैं नाइन्थ एट नाइन्थ में रहूँगा। हम लगभग दो किलोमीटर पहले उतर गए थे क्योंकि रास्ता ठीक नहीं था वहाँ पे। आप मानोगे नहीं, मेरी मम्मी के आंग में वो शक्ति आई, दिव्य शक्ति आई। मैं नौ साल का, मतलब नौ नौवीं में था, तो तेज़ कौन तेज़ कौन दौड़ पाएगा, माँ दौड़ पाएगी या मैं दौड़ पाऊँगा?
आप दौड़ पाओगे।
ऑब्वियसली साइंटिफिकली मैं दौड़ पाऊँगा। मेरी माँ दो किलोमीटर फास्ट दौड़ के गई, मैं उसके पीछे भाग रहा हूँ और तभी भी पचास मीटर पीछे हूँ मैं। मैं मेरी पूरी ताकत लगा रहा हूँ, पूरी ताकत। जो स्पीड से भागी है ना, मतलब मैंने कभी इतना एक्टिव नहीं देखा भाई। जैसे माता रानी सवार होती है ना, भागती है ना, और इतना ही नहीं, वो ऐसे पहाड़ है, एक किलोमीटर बाद इतना ऊंचा पहाड़ है, मतलब कार को भी आप फर्स्ट गियर में डालोगे ना, ट्वेंटी के ऊपर नहीं भागेगी वो, उस पर वो थर्टी थर्टी फाइव की स्पीड से भाग रही है। तब तक भागी जब तक माता रानी का जो गाभारा होता है, हम लोग मराठी में गाभारा बोलते हैं, या फिर हिंदी में बोलेंगे कि उनका जो एरिया होता है, उस एरिया के सामने आके शक्ति रिटर्न जाती है। जो माता रानी ने भेजी होती है, वो शक्ति माता रानी फिर से ले लेती है कि अब तू शक्ति है, तू बता इनके क्या क्या दुख है, मैं हर हर लूँगी सब कुछ। तब कुमकुम लगाना होता है और माता रानी से क्षमा मांगनी होती है कि कृपा, धन्यवाद माता। वो समय है और आज का समय है, हम कभी मिस नहीं करते जाना एक साल में। दो हज़ार कमाते थे तभी, अभी खा रहे हैं, खा रहे बहुत अच्छे से है, सब माता रानी की कृपा है। मैं बहुत मानता हूँ माता को। तो ये मेरी पर्सनल लाइफ की स्टोरी है जो आज भी रोंगटे खड़े कर देती है और बिलीव करने मजबूर करती है। अरे भाई नास्तिक आदमी हूँ यार, अगर मेरे मेरी माँ भी नास्तिक काइंड ऑफ थी, पापा पापा तो फुल नॉन वेजिटेरियन, मेरे घर पे मैं सिर्फ मैं ही एक प्योर वेजिटेरियन हूँ बचपन से। बट ऐसी चीज़ें होने लगी तो बहुत यकीन करना ही पड़ता है आपको जब आपके साथ होता है ना। आप यकीन करते हो, आप मानते हो भाई नहीं, कोई दिव्य शक्ति है, सब कुछ चला रही है, आप देख नहीं पाते, इसका मतलब कि आपकी उतनी प्यूरिटी नहीं है।
नहीं है। मेरे कमेंट सेक्शन में ना काफ़ी लोग लाइक मैंने पहले भी एक दो एपिसोड्स करे हैं, उसमें लोग लिखते हैं कि ऐसा कुछ नहीं होता, ये मनगढ़ंत है, you know बनाई बनावटी बातें हैं। तो मैं भी यही फील करता हूँ क्योंकि मेरे साथ भी ऐसे एक्सपीरियंसेस हुए हैं, तो मैं भी यही बिलीव करता हूँ कि जब तक उनको खुद में एक्सपीरियंस नहीं होगा तब तक वो बिलीव नहीं करेंगे। You know नास्तिक से बिलीवर बनाना। तो।
जब तक आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जो पूजा पाठ करता है, भले वो नानी हो या माँ हो, और तब तक आप नास्तिक ही रहोगे, आप खुश रहोगे। ये स्टेटमेंट बहुत डीप है। जब वो नहीं रहेंगे और आप नहीं जाओगे कुल देवता के दर्शन के लिए, तब आपको शक्ति रियलाइज़ कर, करवाती है। जैसे मम्मी पापा मारते हैं, शक्ति शक्ति कष्ट दे के रियलाइज़ करवाती कि करना है।